ना फ्री का ग्यान ना बक्वास बस हर खबर पर आपका एंगल तभी तो नंबर वन है दा एंगल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और कमेंट चुपकाईए लोगसमच रौ में राजस्थान में कॉंग्रेस को मिली करारी हार के बाद से ही कॉंग्रेस में हल्चल मची हुई है जहां एक और हार की जिम्मेदारी के नाम पर सीम अशोग गहलोग के स्थीपे की मांग की जा रही थी इसी बीच सीम गहलोग के एक बयान को कुछ मीडिया संस्थानों ने जंग कर तोड मरोड कर पेश किया खबर को मसालेदार बनाने के लिए कुछ मीडिया संस्थानों ने सीम गहलोग के PCC चीफ सचिन पाइलेट पर दिये बयान को तोड मरोड कर चलाया दरसलिक इंटर्व्यू के दौराँ जब गहलोत से पाइलेट और जोधपुर सीट के संधर में पूछा गया तो गहलोत ने तो सिर्फ यही कहा कि मीडिया मेरे और सचिन पाइलेट के बीच गलत तहमी की खबरे चलाता है जबकि अगर सचिन पाइलेट जी ये बात कहते हैं, तो मैंने जमानत दी है बैभव गहलोत की जोधपुर से टिकेट देने की फिर कहा हमारे डिपरेंसेज हैं ये समझ के पने है सवाल मैंने तो ये भी देखा था कि गहलो सहाब सचिन पालेट सहाब एक पब्लिक मीटिंग में कह रहे थे कि जब उनके टिकेट की बात हुई तो गहलो सहाब चुप बैठे हुए थे और मैंने कहा कि इनकी जमानत मैं लेकर के आया हूँ उनकी कही जीत होगी तो सबसे बड़ी जोदपूर से होगी सच बात है क्या उनके टिकेट के लिए सचिन पालेट सहाब ने कहा था उन्होंने कहा कि अच्छी बात है ना है यह तो यह जो मीडिया में गलत से पैदा होती है कि पीशी जी पैज़र्ण की और मुख्यमाद की बनती नहीं है पर उसके बाद में अभी पालेट सहाब ने कहा अभी जास दिन पहले भी कि बहुत भारी बहुत से चीट जीतेगी जोदपूर की सवाल आपको लगता है जोदपूर की स्ट्रीट की जिम्मेदारी पालेट सहाब की बनती है मनी जब उन्हें कहा है कि सांदा जीत हो रही है टिकल मैंने दिलवाया है और जीते ही हम लोग पचीशी ज़े जब हमें हार गए तो मैं सब्चीश जिम्मारी कोई पीशी जबेंड ले या मुख्यमाद ले यह जिम्मारी का तो सामू जिम्मारी होती है आपको लगता है सामू हो एक जिम्मदारी है शब की दिवारी होती है और जब पूरे मुलके के अंदर सब राज्यों में जिस रूप में डिवेकल हुआ है यह समझ के पर है अपना आप में ना फ्रीका ग्यान ना बक्वास बस हर खबर पर आपका एंगल तभी तो नंबर वन है दा एंगल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक और कमेंट चुपकाईए